हेलो फ्रेंड्स गुद मॉर्निंग देखें मेरे गलाडिया के सुन्दर सुन्दर फूल और दिखाते हूं आपको यह दिखो यह दिखो यह दुस्तरा कि चलिए अब आज की बात पर आते हैं कि आज मैं बीडियो बना रही हूं कि एलोवेरा के लिए कि मैं से किसी ने पूछा था कि पर एलोवेरा के उपर आप बताएए देखिए अलोवेरा यह सेकुलेंट फेमली से है ना इसको लेकिन ऐसा नहीं है कि पूरी फूल संद में हमारे यह राज थान में दूप बहुत होती है बहुत ज्यादा टैंपरेचर भी बहुत बढ़ जाता है तो खाली दूप की बात नहीं है टैंपरेचर बहुत ज्याद यह सुखने लगती है बहुता डैमेज सा हो जाता है देखो इसको फूल संद की जगह पर अगर अपना ऐसी जगह रखें कि भाई जहां सैमी सेड़ो या ग्रीन नेट के नीचे रखें तो बहुत अच्छा चलता है देखिए यह दूसरा यह नीचे रखा था अपना देखो यह देखो किता बड़ा है बिल्कुल एक्तम लश्क्रीन है और यह दूप में खराब हो रहा है यह तो बात होई संद की आप बोडर के लिए इसमें बहुत कम दें तब इसकी मिट्टी उपर से सूख जाए ना तब दें पानी इसमें तो फिर ठीक चलेगा तो ज्यादा पानी से भी फिर यह लेगी सा हो जाता है और यह इसकी पतली पतली हो जाएंगी बहुत बल्कुर टीली डाली सी अएसी हो जाएंगी तो पानी उसको कम चाहिए पानी भी कम चाहिए और धूप भी जादा निज चाहिए एक सैमी से जई है मिटी मिटी इसको जैसे और शेखिलन्ट की होती है लुए उसमें कम से कम इसके λिए यह मान लो कि 40% इसमें वो चीए बजरी कंकर बजरी ऐसी मिट्टी होगी न तो बढ़िया रहेगा क्योंकि इसमें पानी नहीं रुकेगा और दीस परसेंट कंपोज और बाकी गार्डन सोयल चालिस परसेंट तो यह अच्छा चलेगा बार बार फिर इसमें कुछ डालने की जरूत नहीं रहे तो यह अच्छा चलेगा पढ़िया थैंक्यू फ्रेंड्स बाकी इसकी मेडिसनल वैल्यू भी भूत है अगर आप लोग कहते हो तो फिर मैं उस पर बनाऊंगी बाकी केर टिप्स तो यही है इसकी थैंक्यू